नमस्कार, स्वागत है सभी का। मेवाड़ का इतिहास चल रहा है मित्रों, और मेवाड़ के इतिहास में आज अपन चर्चा करने जा रहे हैं अजय सिंह पे। देखते हैं अजय सिंह के बारे में। मेवाड़ का इतिहास काफी इंपॉर्टेंट है, लंबा भी है, धैर्य बना के पढ़े। पढ़ क्या रहे हैं तो बता देना मेवाड़ का इतिहास। शायद बार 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 मेवाड़ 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 का नाम, मेवाड़ का इतिहास हर क्लास में लिखा है मेवाड़ का इतिहास, तो आप तो बोर ही हो चुके होंगे। पर ये काफी इंपॉर्टेंट है, लंबा है, लेकिन काफी महत्वपूर्ण है। ये पढ़ने के बाद में इतिहास की छोटी बड़ी चीजें साइड वाली है वो अपने आप ही क्लियर हो जाएगी। और आज अपन मेवाड़ के इतिहास में पढ़ने जा रहे हैं किसको, तो बता देना अजय सिंह को। आज अजय सिंह को पढ़ेंगे। अजय सिंह को इतिहासकार ज्यादातर जयसिंह के नाम से इसका इतिहास लिखते हैं, तो इसका दूसरा नाम जयसिंह है। और आज मैं क्लास में चर्चा करूंगा तो अजय सिंह कम बोलूंगा और ज्यादा जयसिंह ही बोलूंगा, ठीक है। तो बोल दे ये राजा कब बनता है, तो बता देना 1680 में। कब तक रहेगा, तो बता देना 1698 तक रहेगा। क्यों महत्वपूर्ण है? पहला ही प्रश्न सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि इनका राज्य अभिषेक कहाँ हो रहा है, इनका राज्य अभिषेक कहाँ हो रहा है। तो काफी महत्वपूर्ण है मित्रों, याद रखना। एक गांव है जिसका नाम है कुरंज गांव, और ये जो कुरंज गांव है पूछ ले कहाँ है, तो बता देना राजसमंद में। कहाँ? राजसमंद में। अभी तक एग्जामों में पूछा नहीं गया है, जिस दिन पूछा जाएगा तो छोटी बड़ी बुकों में तो ढूंढने पे ही नहीं मिलेगा। गांव कौन सा, तो कुरंज गांव है, कुरंज गांव। जैसे मुगल मेवाड़ संधि पीछे हुई थी, वैसे ही एक मुगल मेवाड़ संधि भी होने वाली है, काफी इंपॉर्टेंट है। अब इसके समकालीन बात करें तो समकालीन कहाँ देखेंगे, क्या देखेंगे, तो बता देना दिल्ली सत्ता देखेंगे। और दिल्ली सत्ता में इस समय 1680 और 1698 में कौन हो सकता है मित्रों, तो बता देना कि मुगल ही हो सकते हैं। कौन हो सकते हैं? मुगल हो सकते हैं। और मुगलों का सम्राट यदि सुल्तान की बात करें तो मुगलों का मुगलों का सुल्तान है औरंगजेब। क्या नाम है, तो बता देना औरंगजेब। भाई साहब औरंगजेब ने क्या किया, अपने पुत्रों को पाला, बढ़ाया, पोसा और दक्षिणी भारत में मराठा शक्ति उभर रही थी उसके खिलाफ आंदोलन शुरू कर दिए, विद्रोह शुरू कर दिए, आक्रमण शुरू कर दिए। जैसे तैसे साम दाम दंड भेद के द्वारा औरंगजेब चाहता है कि दक्षिणी भारत की जो बढ़ती हुई मराठों की शक्ति है उसको कुचल दिया जाए। तो बाहर वाली शक्तियों पे, बाहर वाली जो चुनौती है उसको निपटने में लगा हुआ है कौन, औरंगजेब। पर घर में ही कलेश शुरू हो गई। कैसे? इनका पुत्र है मित्रों, आगे पढ़ेंगे। हंसी मुझे क्यों आ रही है, क्योंकि पुत्र हो तो ऐसे हो। राजा है पिता, पुत्र का नाम क्या, तो बता देना शहजादा अकबर। ये शहजा शहजादा अकबर पिताजी को क्या बोलता है कि पिताजी आप तो राजा नहीं हो, तो कि प, कौन है, तू है? कि हाँ मैं राजा हूँ। कि कैसे? कि नहीं पिताजी मुझे राजा बनना है, चल तू राजा बनने। तो ये क्या कर देता है, विद्रोह कर देता है अपने पिता के खिलाफ। और विद्रोह करके स्वयं को 1 जनवरी 1680 के दिन स्वयं को भारत का सम्राट घोषित कर देता है। भारत का सम्राट घोषित कर देता है स्वयं को कि पिताजी तुम राजा नहीं हो तो कौन है राजा? कि मैं राजा हूं, मैं स्वयं भारत का सम्राट हूं। तुम पिताजी हो तो तुम दिल्ली में बैठे रहो, लेकिन भारत का राजा तो कौन, मैं हूं। तो ऐसा मुगल राजकुमार जिसने अपने पिता को पिता के सामने, या फिर ऐसे बोल दे कि ऐसा मुगल सम्राट जिसने स्वयं को भारत का सम्राट घोषित किया था, तो उत्तर आएगा शहजादा अकबर। कौन था तो बता देना, औरंगजेब का पुत्र था। अब क्या हुआ, जब दक्षिणी भारत में मराठा की शक्ति उभर रही है और गृह कलेश में फंस गए औरंगजेब, तो फिर अड़ोस पड़ोस वाले तो लाभ उठाएंगे। आपको पता है कि मेवाड़ वाला क्षेत्र है वो औरंगजेब के अधिकार क्षेत्र में था। औरंगजेब ने पहले से ही मेवाड़ पे अधिकार कर रखा था पूरे क्षेत्र पे। अब ये जैसी अजय अजय कहूं या जैसी, जैसी नाम मैं ज्यादा मेंशन करूंगा, जैसी ने क्या किया, इस स्थिति का लाभ उठाते हुए कि ये तो गृह कलेश में फंसे हुए, तो इनका लाभ उठाते हुए इस जैसी ने आक्रमण कर दिया। आक्रमण कहां कर दिया तो बता देना मांडलगढ़ पे, मांडलगढ़ के दुर्ग पे आक्रमण कर दिया। और मांडलगढ़ का दुर्ग मित्रों कहाँ है तो बता देना भीलवाड़ा में। कहाँ है? भीलवाड़ा में। जैसे ही मांडलगढ़ भीलवाड़ा पे आक्रमण करता है तो पूर्णतः अधिकार में ले लेता है। और जैसे ही जैसी ने मांडलगढ़ के दुर्ग को अधिकार में लिया तो टेंशन है स्वाभाविक है, बढ़ने वाली है किसकी, औरंगजेब की। औरंगजेब ने जयसिंह को बोला, अरे यार ये क्या कर दिया तूने, कि कुछ नहीं, मैंने तो मेरे अधिकार पे क्षेत्र पे आक्रमण करके अधिकार किया है। अब औरंगजेब की तो टेंशन और बढ़ रही है। अब औरंगजेब कौन से हथकंडे अपना रहे हैं ये सबसे महत्वपूर्ण है। एक बार इनको रिवाइज कर लो, फिर अगले पेज पे चलते हैं। मैंने बताया मेवाड़ का इतिहास पढ़ रहे हैं मित्रों, और मेवाड़ के इतिहास में आज पढ़ने जा रहे हैं किसको, अजय सिंह या फिर जय सिंह। राजा कब बनेगा? 1680 में। कब तक करेगा? 1698 तक। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अजय सिंह को ही जय सिंह बोलते हैं, नाम भी याद रखना। राज्य अभिषेक कहाँ हुआ तो रट लेना कुरंज गांव में हुआ। कुरंज गांव कहाँ है? तो राजसमंद में। जिस दिन ये प्रश्न पूछा जाएगा तो छोटी बड़ी बुकों में ढूंढने पे भी नहीं मिलेगा।
पूछ ले कि इसके समकालीन दिल्ली दिल्ली में सत्ता किसकी तो बता देना मुगलों की। मुगल कौन तो बता देना औरंगज़ेब। औरंगज़ेब का आ, आ, विद्रोह कर रहा है इसका विद्रोही पुत्र जिसका नाम शहजादा अकबर। उसने क्या किया कि मैं भारत का सम्राट हूं, एक जनवरी सोलह सौ इक्यासी को स्वयं को भारत का सम्राट घोषित कर देता है। फिर इस स्थिति का, इस कंडीशन का, परिस्थिति का लाभ उठाते हुए जयसिंह ने आक्रमण कर दिया मांडलगढ़ दुर्ग पे और मांडलगढ़ दुर्ग भीलवाड़ा पे अधिकार कर लिया। अब आगे की कहानी। औरंगज़ेब ने क्या कहा? औरंगज़ेब ने जयसिंह से बोला, क्या तूने ये क्या कर दिया, कर क्या दिया तूने? तुम लोग भूल गए हम लोगों की शर्त और संधि है, उसके तहत तुम लोगों को जजिया कर देना है। तो फिर जयसिंह को याद दिलाया औरंगज़ेब ने। औरंगज़ेब ने कहा कि सुन, जो जजिया कर है ना उसको मैं बढ़ा दूँगा और आक्रमण कर दूँगा मांडलगढ़ पे, और तेरे साम्राज्य ही नहीं तेरी सेना को संपूर्ण को तहस नहस कर दूँगा। अब भाई साहब ये डर गया जयसिंह। जयसिंह बोलता है कि हजूर आपका क्या आदेश है, मुझे स्वीकार है। तो कहता है कि संधि कर ले। तो जयसिंह बोलता है ठीक है संधि कर लेते हैं। तो अब इसने क्या किया, औरंगज़ेब ने जयसिंह को संधि के लिए मजबूर कर दिया। अब जयसिंह कहाँ का है तो बता देना मेवाड़ का, मेवाड़ का राजा है ये। और औरंगज़ेब कहाँ का है तो बता देना ये तो मुगल है और इसने यहाँ अधिकार कर, कर रखा है। तो मुगल मेवाड़ संधि हुई कि नहीं हुई? अब ये मुगल मेवाड़ संधि होगी, कब होगी तो बता देना चौबीस जून, चौबीस जून सोलह सौ इक्यासी को होगी। अब देखो एक तो महत्वपूर्ण प्रश्न यह भी बढ़ सकता है कि मेवाड़ का कौन सा राजा था जिसने अपने पूर्वजों की परिपाटी को त्याग दिया। पूर्वजों की परिपाटी क्या थी? पूर्वजों की परिपाटी ये थी कि हम लोग मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे। जैसे महाराणा प्रताप, हमें चुनौती स्वीकार है, संघर्ष स्वीकार है, लेकिन अधीनता स्वीकार नहीं है। तो उस पूर्वजों की परिपाटी का त्याग कर रहा है कौन? जयसिंह। और मुगलों के सामने झुक जाता है कि हजूर आपका जितने भी आदेश है वो स्वीकार है और संधि कर लेते हैं। तो मुगल मेवाड़ की संधि एक बार फिर हो रही है। कब हो रही है? चौबीस जून को हो रही है। चौबीस जून सोलह सौ इक्यासी। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट्टा मार लेना। जिस दिन पूछा जाएगा तो ये जो बेरोजगारों की और कंपटीशन वालों की जो भीड़ है ना मित्रों, ये रोड पे आ जाएगी लुढ़क के, ढूंढते घूम घूमते फिरोगे कि ये कौन सी संधि आ गई, कब हुई थी, किसके बीच हुई थी।
औरंगजेब ने इस संधि की शर्त भी रखी। औरंगजेब ने क्या शर्त रखी, इस संधि की शर्त पूछ ले, शर्त क्या है? तो फिर शर्त में दो चीजें बतानी है। औरंगजेब ने कहा कि सुन, जैसे ने कहा कि क्या, कि जो मारवाड़ का जो अजीत सिंह है ना, मारवाड़ का अजीत सिंह, इसका तू साथ नहीं देगा। तो फिर जयसिंह ने कहा ठीक है नहीं देंगे, ठीक है नहीं देंगे, आपको यदि ये ठीक नहीं लग रहा है तो मैं साथ नहीं दूंगा। तो फिर दूसरी शर्त क्या रखी, दूसरी शर्त ये थी कि जो जजिया कर है ना, जजिया कर ये तेरे से मैं हटा लूंगा नहीं लूंगा, लेकिन इसके बदले तुम्हें कुछ देना पड़ेगा। तो फिर जयसिंह ने बोला कि हाँ हजूर बोलिए क्या देना है। तो फिर इसने बोला कि एक तो पुर की और एक मांडलगढ़ की, पुर की मांडलगढ़ की और एक बदनौर की, एक बदनौर की। ये जो तीन परगने हैं तेरे पास, इन तीन परगनों को मेरे हवाले कर दिए। तो फिर जयसिंह ने कहा कि ठीक है स्वीकार है। तो मेरा प्रश्न आपसे ये है कि बताओ मुगल मेवाड़ संधि, दूसरी मुगल मेवाड़ संधि हो रही है, कब हो रही है? तो बता देना मित्रों 24 जून 1681 को। किन किन के मध्य हो रही है तो बता देना औरंगजेब और जयसिंह के मध्य। मुगलों की तरफ से औरंगजेब ने नहीं, उसके पुत्र मुअज्जम ने हस्ताक्षर किए थे, लेकिन इतना याद रखें कि औरंगजेब और जयसिंह के मध्य हुई। इसकी दो शर्त थी। नंबर एक कि मेवाड़ का जयसिंह मारवाड़ के अजीत सिंह का साथ नहीं देगा। दूसरी शर्त यह थी कि जो जजिया कर लिया जा रहा था औरंगजेब के द्वारा राजपूतों से, उसके बदले मेवाड़ वाले जयसिंह को तीन परगने देनी होगी। और वो तीन परगने कौन कौन सी है तो याद रखना, एक तो पुर है, एक मांडलगढ़ है, एक बदनौर है। उम्मीद करता हूं कि अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी ये संधि और ये जयसिंह का माजरा। आगे बढ़ते हैं, अगले पेज पे चलते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। अब जयसिंह ने क्या किया, कुछ निर्माण कार्य करवाता है ये। जयसिंह ने जयसमंद झील का निर्माण करवाया। कहाँ? मेवाड़ में है, उदयपुर में। जयसिंह ने जयसमंद झील का निर्माण करवाया। कुछ कब करवाया, तो इस कब का उत्तर क्या है? पूछ ले कब करवाया, तो इस कब का उत्तर यह है सोलह सौ सत्तासी से लेकर के और सोलह सौ इक्यानवे तक, सोलह सौ सत्तासी से सोलह सौ इक्यानवे। और पूछ ले क्यों करवाया, तो बता देना मित्रों की मेवाड़ की जनता है वो इस समय रोजगार की तलाश में थी, क्योंकि इस समय के बीच में मेवाड़ में भयंकर वाला अकाल पड़ा हुआ था।
तो अकाल राहत कार्य के तहत जयसिंह ने मेवाड़ में किस झील का निर्माण करवाया? जयसमंद झील का निर्माण। कब शुरू हुआ? सोलह सौ सत्तासी। कब कंप्लीट करवाया? सोलह सौ इक्यानवे में। क्यों करवाया तो बता देना, अकाल राहत कार्य के तहत है, अकाल है, अकाल राहत कार्य के तहत करवाया, ये करवा दिया। तो फिर कहीं से पानी तो लेके आएगा, पूछ ले कि कौन सी नदियों का पानी लेके आए, नदियां कौन कौन सी है जिनका पानी लेके आए। तो मुख्य नदी का नाम तो गोमती है, जो पीछे भी पढ़ा था हम लोगों ने। कौन सी नदी के झील के संबंध में? राजसमंद झील का निर्माण है, वो भी सोलह सौ बासठ में शुरू किया था, तो गोमती नदी के पानी को रोक के शुरू किया गया था। और यहाँ यदि पूछ ली तो गोमती नदी का पानी भी यहाँ रोक रहा है, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट ये है कि अन्य नदियां भी इसमें आकर के गिरती है, अपना पानी उड़ेलती है। तो उनमें बता देना कौन सी, तो बता देना एक नदी है रूपारेल, रूपारेल, उसका पानी भी इसमें आके गिरता है। और एक नदी है बगार, इसका पानी भी इसमें आके गिरता है। और एक झामरी नामक नदी है, उसका पानी भी इसमें आकर के गिरता है। लेकिन मुख्य नदी गोमती है, इसको याद रखे, रूपारेल है और बगार नदी है, इसका पानी भी गोमती में आकर के गिरता है। याद रहे मित्रों, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न ये है कि इस झील के किनारे, इस झील के किनारे हवा महल है। क्या है? हवा महल। और इस झील के किनारे रूठी रानी का महल भी है, रूठी रानी का महल भी है। इस झील के किनारे सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से यह है कि सात टापू बने हुए हैं। कितने टापू? सात टापू। इन सात टापुओं में सबसे बड़ा टापू है, उसे क्या कहेंगे तो बता देना बाबा का भांगड़ा, बाबा का भागड़ा, ये सबसे बड़ा टापू है। पूछ ले सबसे छोटा टापू कौन सा है तो बता देना प्यारी। क्या नाम है? प्यारी। बड़ा टापू पूछ ले तो बड़ा टापू है बाबा का भांगड़ा, और यदि पूछ ले छोटा तो फिर बता देना छोटे का नाम क्या है तो बता देना प्यारी। प्यार से बोलना प्यारी, प्यार से बोलना प्यारी। इस राजसमंद झील से दो नहरें भी निकाली गई है, बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है। कितनी नहरें निकाली गई है? दो नहरें। और इन दो नहरों का नाम क्या है तो एक का नाम श्याम है और दूसरी का नाम क्या है तो बता देना भाट है। श्याम ने भाट को, श्याम और भाट अच्छे से रट लेना, श्याम और भाट बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है। इसको श्यामपुरा कहते हैं, श्यामपुरा नहर और भाट नहर किस झील से निकाली गई है तो बता देना राजसमंद झील से निकाली गई है। और पूछ ले कि इसका पुराना नाम क्या है, कौन सा नाम? पुराना नाम सबसे इंपॉर्टेंट, तो बता देना इसको डेबर झील भी कहते हैं। क्या कहते हैं? डेबर झील।
मेरा प्रश्न यह है कि मुझे यह बता दो कि भारत की प्रथम सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है। तब तक मैं दो प्रश्न इस झील के बता देता हूं। मुझे मुझे ही नहीं हर एक को ये पूछा जाएगा, आपसे भी पूछा जाएगा। मैं आपसे पूछ नहीं रहा, आपको बता रहा हूं कि पूछ ले राजस्थान की राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी झील है? कृत्रिम झील, तो फिर बता देना यही है। कौन सी? ढेबर झील कह दो या राजसमंद। पूछ ले भारत की दूसरी, भारत की दूसरी सबसे बड़ी कृत्रिम झील, तो भी यही है। और मेरा प्रश्न आपसे यह है कि मुझे यह बता दो कि भारत की प्रथम कृत्रिम सबसे बड़ी झील कौन सी है? कमेंट बॉक्स में उत्तर डाल दीजिएगा और उत्तर लिख दिया करो। आपके कोई प्रश्न सवाल हो वो भी कमेंट बॉक्स में चिपका दिया करो। ऐसे निठल्लों की तरह पड़े मत रहा करो, अच्छे से याद किया करो और कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो कुछ ना कुछ। एक बार इसको रिवाइज करवा देता हूं मैं। ये जो राजसमंद झील है इसका निर्माण है सोलह सौ सत्तासी सोलह सौ इक्यानवे में करवाया किसने? सॉरी जयसमंद झील है इसका निर्माण है वो सोलह सौ सत्तासी सोलह सौ इक्यानवे में करवाया किसने? जयसिंह ने। जिसका दूसरा नाम क्या? ऑप्शन में कभी भूल बस एग्जामिनर ये भी दे दे कि जयसमंद झील का निर्माण किसने करवाया और वो जैसी नाम ही नहीं दे और वो ऑप्शन में डाल दे क्या अजय सिंह नाम, तो तुम लोग तो चकरा जाओगे, गलत करके आओगे। नहीं, अब से याद रखना जयसिंह को ही अजय सिंह कहते हैं। निर्माण सोलह सौ सत्तासी सोलह सौ इक्यानवे क्यों करवाया? अकाल राहत कार्य के तहत। इसके किनारे पे हवा महल और रूठी रानी का महल भी बना हुआ है, ये भी अच्छे से रट लीजिए। सात टापू है और सात टापू में बड़ा टापू है बाबा का भंगड़ा और छोटा टापू है वो प्यारी, ये सबको याद होगा लगभग। लेकिन ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि गोमती नदी का पानी रोक के इसको निर्माण करवाया गया और इसमें रूपारेल और बगार नदी आकर के भी पानी उड़ेलती है। और ये राजस्थान की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और भारत की दूसरी है। और मैंने पूछ लिया कि भारत की प्रथम झील कौन सी है, वो उत्तर डाल दीजिएगा। इसका दूसरा नाम क्या है तो बता देना ढेबर झील है। दो नहरें निकलती है, श्यामपुरा और भाट। एक तो श्यामपुरा है और दूसरी भाट है, ये भी अच्छे से रट लेना। मित्रों जैसी पढ़ रहे हैं और जैसी काफी इंपॉर्टेंट है, किस लिए? एक तो मुगल मेवाड़ संधि हो रही है और दूसरा ये झील वाला मैटर। इसके बाद में सोलह सौ अठानवे में जयसिंह की मृत्यु हो जाती है। आज की क्लास में इतना ही, बाकी देखते हैं अगली क्लास में। यदि क्लास समझ आ रही है और मैटर भी समझ में आ रहा है ना तो अच्छे कमेंट कर दिया करो, इनको लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो। और जल्दी बहुत बड़ी बड़ी क्लासें आने वाली है। आज के लिए इतना ही, इस क्लास के लिए इतना ही, बाकी अगली क्लास में देखते हैं। धन्यवाद सभी का।